हेलो गाईज, कैसे हैं आप सब लोग? गैज य Under, आज की इस वीडियो के लिए हमारे पास में है ये पानी की बड़ी वाली बोटल और एक हमारे पास में हो गया सोडियम मैतल सोडियम मैतल को जब हम पानी के अंदर दालते हैं यहाँ पर हमारे को एक बहुत ही खतरनाक reaction यहाँ पर देखने को मिलती है जब sodium metal को हम पानी में डालते हैं गाईस तो यहाँ पर एक exothermic reaction होती है exothermic का मतलब होता है यहाँ पर हमारे को बहुत ज्यादा heat यहाँ पर generate होती है reaction के अंदर और इसी के साथ में यहाँ पर hydrogen gas भी यहाँ पर release होती है और exothermic reaction के वज़े से हमारा hydrogen gas होती है उसके अंदर आग लग जाती है और आग लगने की वज़े से हमारे को यहाँ पर बहुत ही तेज धमाका यहाँ पर देखने को मिलता है तो आज के सीडियो में गया जा रहेंगे हमारी जो फानी की बॉटल है अंदर में बडा सा जो sodiumirens Clerkस का त।कड़ आपर डालने वाला हूं और उसके बाद में गया देखेंगे कि हमारी जो बॉटल इसका यहां पर क्या वहाल होने यह हमारी जो बॉटल है यह धमाके में यहां पर बचेगी या नहीं बचेगी तो चली गईज हम स्टार्ट करते है तो गाइज अब यह जो हमारा सोडियम मैटल है यह इस पानी की बॉटल के अंदर मैं डालने वाला हूँ तो गाइज यह जो सोडियम मैटल है इसको मैं एक बार ये कागस के अंदर यहां पर रैप कर लेता हूं और उसके बाद में गाईज इसको हम इसके अंदर डालेंगे झाले रव झाले रडिदे बार यका व। झाले ड़सितों रडिदे झाले बारे पानी की बॉटल थी बड़ी वाली इसका यहां पर क्या हाल हो गया है और इसके बाकी जो टुकड़े हैं इदर उदर बिखर गया है पता नहीं कहां कहां चले गया हैं यह देखिये गाइज यह देखिया हमारी पानी की जो बॉटल है अगर आपको वीडियो अच्छा लाओ तो इसको लाइक कर दीजीगा शेर कर लेजीगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजीगा और मिलते हैं हमारी इसी टाइप की किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर तब तक के लिए बाब बाई जैहिंद वंदे मातरम